गुड इवनिंग स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? I hope you are all doing well. तो इस वीडियो लेक्चर में हम क्या पढ़ेंगे बच्चों? <clears throat> इस वीडियो लेक्चर के अंदर हम लोग बच्चों हिस्ट्री को आगे कंटिन्यू करने वाले हैं स्टूडेंट्स, राइट बच्चों। और जो हमारा प्रीवियस वीडियो लेक्चर था वहां पर हमने क्या क्या पढ़ा था याद है आपको? वहां पर हमने बच्चों हिस्ट्री की शुरुआत कर दी थी। हिस्ट्री की हमने शुरुआत की और वहां पर हमने देखा था कि भाई कौन कौन सी कंपनीज जो हैं भारत में आई थी। टोटल पांच कंपनियां भारत में आई थी, पता होगा। ट्रिक लिखवाया था P D B D F, P D B D F पुर्तगाली, डच, ब्रिटिश, डेनिश और फ्रेंच, <clears throat> याद होगा बच्चों आपको। अच्छा, साथ में मैंने आपको बताया था एकमात्र प्राइवेट कंपनी कौन सी थी, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी, वो भी आपको याद होगा। तो कहने का मतलब ये है कि हमने काफी सारी चीजें जो है लास्ट जो लेक्चर था उसमें कवर कर ली थी और हमने पुर्तगाली शुरू किए थे, अगर आपको याद हो तो। पुर्तगालियों मैंने आपको बताया था कोलंबस के बारे में। भैया कोलंबस भैया जो है ये भारत के लिए निकले, रास्ता भूल के कहाँ पहुंच गए, उत्तरी अमेरिका में पहुंच गए। चलो भाई कोई बात नहीं। फिर आए वास्को डी गामा भाई साहब, वास्को डी गामा कहते जी मैं जाऊंगा इंडिया, तो क्या वास्को डी गामा पहुंचे? बिल्कुल पहुंचे भाई। कहां पर पहुंचे थे? कालीकट बंदरगाह पे पहुंचे थे। जहाज का नाम क्या था? गैब्रियल था। करने क्या आए थे? मसालों का व्यापार। किस रास्ते से आए थे? Cape of Good Hope, Cape of Good Hope के रास्ते से आए थे, राइट। अच्छा, कहां पर आए थे? कालीकट बंदरगाह। कालीकट बंदरगाह कहां पर है भैया? केरल में है, समझ रहे हो ना। तो ये सारी की सारी चीजें हमने पढ़ ली थी। फिर मैंने आपको बताया था फैक्ट्रीज के बारे में, मैंने आपको बताया था आपको पहली फैक्ट्री मेन याद करनी है, और पहली फैक्ट्री कहां पर थी? तो भैया वो थी कहां पर? कोचिन में, राइट। और फिर मैंने लास्ट में जो चीज लिखी थी, लास्ट में जो चीज लिखी थी वो क्या थी? वो थी भैया पुर्तगालियों के गवर्नर। याद होगा मैंने तीन नाम लिखे थे, कौन कौन से? अल्मेडा, अल्बुकर्क और नीनो डी कुन्हा। तो वहीं से हम अपनी क्लास को क्या करने वाले हैं बच्चों, वहीं से हम अपनी क्लास को आगे कंटिन्यू करने वाले हैं। तो चलिए आइए शुरू करते हैं आज की क्लास। चलो बच्चों, सबसे पहली बात, अगर आपको याद हो तो मैंने तीन गवर्नर्स के नाम लिखे थे, उनमें से जो सबसे पहला था बच्चों, सबसे पहले वाले का नाम था अल्मेडा। क्या नाम था भाई? सबसे पहले वाले का नाम था अल्मेडा, राइट। और अल्मेडा का टाइम कितना था? 1505 से लेकर 1509 तक। अच्छा, आप लोगों को चिंता नहीं करनी है बिल्कुल भी, आपको ये जो टाइम लिखा हुआ है ये याद नहीं करना। ये जो सामने टाइम लिखा हुआ है ना 1505 से 1509, ये आपको याद नहीं करना, बस ये तो मैं दिखाना चाहता हूं, मुझे ज्ञान है, ठीक है। चलो जोक सपाट, तो अल्मेडा की बात करते हैं भाई। देखो अल्मेडा के बारे में बच्चों सबसे पहला सवाल, सबसे पहला सवाल तो यही बनता है, क्या बनता है कि ये पुर्तगालियों का पहला गवर्नर था। ये पुर्तगालियों का पुर्तगालियों का पहला गवर्नर था। He was the first governor of Portuguese, बताया था मैंने आपको। दूसरी इंपॉर्टेंट बात क्या है बच्चों? दूसरी इंपॉर्टेंट बात यहां पर यह है कि भैया इसने, इसने एक पॉलिसी शुरू की थी। उस पॉलिसी का नाम क्या था? इसने ब्लू वाटर पॉलिसी शुरू की थी। क्या शुरू किया था भाई? ब्लू वाटर पॉलिसी जो है इसने शुरू की थी, ठीक है। अच्छा, ये क्वेश्चन आपके डिफेंस के एग्जाम में कई बार पूछा गया भाई, ठीक है। मैं लिख देता हूं पहले, इसने ब्लू वाटर पॉलिसी शुरू की थी, ठीक है बच्चों। आपके डिफेंस के एग्जाम में, डिफेंस के एग्जाम में कई बार पूछा गया, डायरेक्ट पूछ लेता है कि भैया ब्लू वाटर पॉलिसी किसने शुरू की थी, तो जवाब क्या होगा? सर अल्मेडा ने की थी। अब सवाल यह बनता है कि सर ये ब्लू वाटर पॉलिसी है क्या आखिर? ब्लू वाटर पॉलिसी क्या है? देखो जरा। अच्छा, कई लोग जो हिंदी मीडियम के हैं वो कहेंगे सर ब्लू वाटर पॉलिसी को क्या हम हिंदी में लिख सकते हैं, नीला पानी नीति? नहीं भाई, नहीं लिख सकते, नहीं लिख सकते हम, ठीक है। वो ऐसे लिखेगा, अगर वो हिंदी में लिखना चाहेगा तो वो ऐसे लिख देगा ब्लू वाटर पॉलिसी। पेपर में आया भी था एक बार, डिफेंस के एक पेपर में, इस तरह से लिख देगा ब्लू वाटर पॉलिसी। तो आपको बच्चों ब्लू वाटर पॉलिसी ही याद करना है, ठीक है। तो ब्लू वाटर पॉलिसी किसने शुरू की भाई? तो वो शुरू की थी अल्मेडा ने। <clears throat> क्लियर है बच्चों इतनी बात तो? अच्छा, दूसरी इंपॉर्टेंट बात भाई, एक और बात भाई, ब्लू वाटर पॉलिसी है क्या, उसको समझ लो जरा, उसको समझ लो जरा। जस्ट अ मिनट, मैं आपको अभी बता ही देता हूं ब्लू वाटर पॉलिसी क्या है। भाई ये वर्ल्ड का मैप याद होगा आप लोगों ने, पीडीएफ में देख लिया होगा वर्ल्ड का मैप। अब पंगा क्या था बच्चों भाई, पुर्तगाली यहां पर व्यापार कर रहे थे, यहां पर व्यापार कर रहे थे और यहां पर व्यापार कर रहे थे, तो भैया अब उनको जो जितना भी वो सामान खरीदते थे वो उनको वापस कहां लेके जाना होता था? पुर्तगाल में लेके जाना होता था। तो रास्ता कौन सा था? रास्ता यही था, सारा का सारा समुद्री रास्ता, इसी रास्ते से ये लोग वापस जाते थे। अब बच्चों ये जो समुद्री रास्ता था ना, इस समुद्री रास्ते पर <clears throat> ये जो लोग यहां पर अफ्रीका में रह रहे थे, अफ्रीका में जो लोग रह रहे थे, ठीक है, तुर्की अरबी जो लोग थे, इन लोगों का कब्जा था इस पूरे समुद्र पर, इस पूरे समुद्र पर। तो ये अफ्रीकी लोग क्या कहते थे कि भैया पुर्तगालियों, अगर तुम्हें हमारे समुद्र से निकलना है तो तुम्हें टैक्स देना पड़ेगा। आप यूं कह सकते हो कि इन्होंने रास्ते में कई जगह क्या लगा दिए थे, टोल टैक्स लगा लिए थे। टोल टैक्स तो समझते हो ना, टोल प्लाजा। तो रास्ते में कई टोल प्लाजा थे, तो जब पुर्तगाली वहां से निकलते थे तो उनको टोल टैक्स देना पड़ता था एक तरह से, ठीक है। और ये ये जो अफ्रीकी लोग थे ये कहते कि भैया अगर टोल टैक्स नहीं दोगे तो हम तुम्हारा जो सामान है वो जाने नहीं देंगे। प्रॉब्लम ये थी कि जितनी कमाई नहीं होती थी उससे ज्यादा पुर्तगालियों को घाटा हो रहा था। अब मान लो पुर्तगालियों ने सामान तो खरीदा पांच सौ रुपए का, ठीक है, और यानी कि मान लो उनको पांच सौ रुपए का मुनाफा होने वाला है, ठीक है, लेकिन भैया जो टैक्स था वो कितना था, हजार रुपए। तो पुर्तगाली कहते हैं पांच सौ रुपए हमारा प्रॉफिट होता है, हजार रुपए हमें जो है टैक्स देना पड़ता है, बचा क्या हमारे पास तंबूरा। बोले पांच सौ रुपए में हमारा कैसे गुजारा होगा।
तो इस समस्या का सम, पहले तो समस्या का समाधान करने के लिए अल्मेडा ने कहा कि भैया पहले प्रॉब्लम अच्छे से पता करो है क्या। तो बोले सर पूरी कहानी पूछी तो बोले सर ऐसे ऐसे बात है। बोले अच्छा बस इतनी सी बात है। बोले इन लोगों की इतनी हिम्मत, ये हमसे टोल ले रहे हैं। तो भैया जो अल्मेडा था, अल्मेडा ने क्या कहा अपने बंदों को, अल्मेडा कहता बिड़ू एक काम करो, अपने जहाज के अंदर मसाले कम रखो, साला हथियार ज्यादा रखो। बोले क्यों? बोले आगे से कभी भी, आगे से कभी भी ये लोग अगर आपसे टोल टैक्स मांगे तो इनको बोलो रुको बेटा देते हैं टोल, रुको जरा दे रहे हैं टोल टैक्स, धड़ाधड़ गोलियां चलाओ। यानी कि बीच समुंदर में उनके साथ युद्ध करो, बीच समुंदर में। हमें इस पूरे के पूरे समुंदर पर कब्जा चाहिए, हम इस पूरे समुंदर पे कब्जा करेंगे, हम किसी को टोल टैक्स नहीं देंगे। यही था ब्लू वाटर पॉलिसी। देखो समुंदर के पानी का रंग क्या है? नीला, ब्लू वाटर पॉलिसी। क्लियर है बच्चों, समझ में आ गई होगी इतनी सी बात। तो ब्लू वाटर पॉलिसी का बच्चों सिंपल सा क्या मतलब था? ब्लू वाटर पॉलिसी का सिंपल सा मतलब था कि अपने को क्या करना है भैया, अपने को जमीन पर राज नहीं करना है, अपने को भारत पर राज नहीं करना है, अपने को समुद्र पर राज करना है। कमाल की बात ये देखो, अल्मेडा इतिहास में पहला ऐसा बंदा है जो पानी के लिए लड़ा है। वरना आप लोग देखते हैं आज के टाइम में भी क्या होता है, जो लोग हैं क्या करते हैं, या तो जमीन के लिए लड़ेंगे या लड़की के लिए लड़ेंगे, राइट। लेकिन अल्मेडा ऐसा बंदा था जो पानी के लिए लड़ा था, राइट। तो I guess ये चीज क्लियर हो गई होगी, ब्लू वाटर पॉलिसी थी क्या और ब्लू वाटर पॉलिसी किसने शुरू की थी। तो ब्लू वाटर पॉलिसी शुरू की थी भाई अल्मेडा ने। तो बच्चों अल्मेडा के बारे में दो ही पॉइंट बनेंगे, अल्मेडा के बारे में सिर्फ दो ही पॉइंट बनेंगे। कौन कौन से? एक तो क्या कि भैया ये पुर्तगालियों का पहला गवर्नर था, he was the first governor of Portuguese. और दूसरा क्या बनेगा कि भैया इसने ब्लू वाटर पॉलिसी शुरू की थी, he had started blue water policy. Clear है बच्चों? चलिए तो अल्मेडा हो गया भाई। दूसरा बंदा, दूसरे लौंडे का नाम क्या नाम था भाई? दूसरे लौंडे का नाम था अल्बुकर्क। दूसरे बंदे का क्या नाम था? दूसरे बंदे का नाम था बच्चों अल्बुकर्क। अल्बुकर्क, अल्बुकर्क का टाइम क्या था? अल्बुकर्क का टाइम था भाई 1509 से लेकर 1515 तक। 1509 से लेकर 1515 जो है क्या था, अल्बुकर्क का टाइम था। <clears throat> ठीक है बच्चों, अब भाई अल्बुकर्क के बारे में क्या क्या कहता है देखो। सबसे पहली बात, सबसे पहली बात क्या थी, ये पुर्तगालियों का वास्तविक संस्थापक था भाई, पुर्तगालियों का वास्तविक संस्थापक था, यानी कि he was the real founder of Portuguese. अब भाई इसको जो है वास्तविक संस्थापक क्यों कहा गया है, इसके पीछे कारण है, इसके पीछे कहानी है बच्चों। कहानी क्या है देखो, सिंपल सी बात है, वास्को डी गामा आया, ठीक है, उसने फैक्ट्रियां फैक्ट्रियां लगवाई, फिर वो चला गया, कोई बड़ी बात नहीं थी। लेकिन वास्तव में पुर्तगालियों के लिए जो सबसे ज्यादा काम किया ना बच्चों, सबसे ज्यादा काम अल्बुकर्क ने किया है। अल्बुकर्क ने कैसे किया भाई? अल्बुकर्क कहता कहता यार हम लोग ना इंडिया में यार नए नए तो आए हैं, अब हमें ये नहीं पता फलानी रोड किस तरफ पड़ती है, फलाना बाजार कहाँ पड़ता है, कहाँ पर हमें मसाला सस्ता मिलेगा। ये समस्या थी पुर्तगालियों के लिए। तो पुर्तगाली कहते हैं कि यार करें क्या, तो अल्बुकर्क ने दिमाग लड़ाया। अल्बुकर्क कहता कहता यार क्यों ना, क्यों ना हम लोग भारतीय महिलाओं से शादी कर लें।
बोले उससे क्या होगा? बोले भाई अगर हम भारतीय महिलाओं से शादी करेंगे ना तो उससे होगा ये कि भैया कल को अगर हमें कोई भी दिक्कत होगी ना, कोई भी दिक्कत होगी तो हमें किसी को नहीं कहना, हमें अपने सालों को कहना है। और आप लोग जानते होंगे भैया इंडिया के अंदर, इंडिया के अंदर सबसे ज्यादा कदर, इंडिया के अंदर बच्चों सबसे ज्यादा कदर किसकी है? इंडिया के अंदर <clears throat> जो है सबसे ज्यादा कदर किसकी है? तो भैया जीजों की है। हरियाणा में बोलते हैं बटेऊ, राइट। तो जीजों की सबसे ज्यादा कदर है। तो इसने कहा कि भैया अगर हम इंडियंस के जीजा बन जाएं, भारतीय लोगों के जीजा बन जाएं, तो कल को हमें कोई भी दिक्कत हो, हमें सस्ता सामान लेना तो हमें तो फोन करना है, साले साहब हमें मसाला चाहिए और इसी रेट में चाहिए, कहीं से लाके दो, समझ रहे हो। तो एक तो ये कारण था, ठीक है। तो रियल फाउंडर कहने के पीछे एक तो ये कारण था, ठीक है। और मैं आपको बता दूं, हम यहाँ पे लिख सकते हैं इसने क्या कहा, इसने कहा कि भैया भारतीय महिलाओं से शादी करो, भारतीय महिलाओं से शादी करो, ठीक है बच्चों। अच्छा एक और बात आपको बता दूं, एक और इंपॉर्टेंट चीज आपको बता दूं मैं, आ, आप लोगों ने सती प्रथा का नाम सुना होगा, सती प्रथा, ठीक है। जो नहीं जानते उनको बता दूं, सती प्रथा में क्या होता था, जब किसी के हस्बैंड की डेथ होती थी तो उसकी जो वाइफ होती थी, उसकी जो पत्नी होती थी, उसे भी जिंदा जला देते थे, दैट इज सती प्रथा। तो उस टाइम पर सती प्रथा बहुत थी भाई, पुर्तगालियों के टाइम पर सती प्रथा बहुत चल रही थी। और सती प्रथा वैसे तो आगे चलकर ब्रिटिशर्स ने खत्म की थी, लेकिन पुर्तगालियों ने जो है जहां जहां पर वो लोग व्यापार कर रहे थे, अब देखो पूरे भारत में तो खत्म नहीं हुई सती प्रथा उस टाइम पर, पूरे भारत में तो लॉर्ड विलियम बेंटिक ने की थी। आगे चलकर हम पढ़ेंगे भी बेंटिक ने बेटियां बचाई, यानी कि बेंटिक ने सती प्रथा को खत्म किया था। लेकिन अगर क्वेश्चन आए कि भैया पुर्तगाली बताइए कौन सा पुर्तगाली था जिसने सती प्रथा को खत्म किया, वो अल्बुकर्क था। बच्चों इस चीज को समझना, पूरे भारत में सती प्रथा खत्म नहीं की थी अल्बुकर्क ने, जहां थोड़े बहुत एरिया में जहां पर ये लोग व्यापार कर रहे थे, उन्होंने कहा कि भैया वहां पर सती प्रथा नहीं होगी, तो ठीक है। तो तीसरा इंपॉर्टेंट कारण क्या था, इसने क्या कहा कि भैया सती प्रथा को खत्म करो, सती प्रथा को खत्म करो, टू अबॉलिश सती सिस्टम, ठीक है। तो इसने सती प्रथा को खत्म कर दिया, सती का जो सिस्टम था उसे खत्म कर दिया, ठीक है। चलो एक और इंपॉर्टेंट बात भाई, भाई उस टाइम पर जो गोवा था, आप लोगों ने गोवा का नाम तो सबने सुना होगा, गोवा, ठीक है। उस टाइम पर जो गोवा था ना, गोवा पर जो है एक सुल्तान था, उसका राज था, ठीक है। बीजापुर एक एरिया होता था, बीजापुर के अंदर गोवा आता था। आप ऐसे समझ सकते हैं कि ये तो है पूरा बीजापुर, बीजापुर के अंदर यहां पर कहीं आता है गोवा, ठीक है। तो भैया ये अल्बुकर्क भाई साहब कहते हैं कि भाई मुझे तो गोवा चाहिए। तो ये गए उस राजा के पास, उस राजा का नाम था यूसुफ आदिल शाह। क्या नाम था भाई उस राजा का नाम? तो उस राजा का नाम था Yusuf Adil Shah. Just a minute, Yusuf आदिल शाह। तो उस राजा का नाम था यूसुफ आदिल शाह। इसके पास गए, कहते भाई मुझे गोवा दे दो। बोले तुम्हारा बाप दे के गया था कि कौन दे के गया था, हैं? बोले गोवा चाहिए। ऐसे कैसे गोवा चाहिए भाई? बोले हमने मेहनत से कमाया भाई गोवा, हम नहीं देंगे गोवा। तो बोले भाई नहीं, बोले गोवा तो मैं लेके रहूंगा। बोले तुम्हारे बाप दादा नहीं देके गए हमें गोवा, गोवा हमारा है। बोले भाई साहब, अल्बुकर्क कहता, बोले भाई साहब प्यार से कह रहा हूँ मान जाओ, वरना मारूंगा कम घसीटूंगा ज्यादा। तो भाई यूसुफ आदिल शाह गुस्सा हो गया, कहता भाई तुम कल के आए लौंडे, तुम हमारे सामने बोल रहे हो। बोले आजा युद्ध के मैदान में, बोले आजा। और कमाल की बात, अल्बुकर्क ने यूसुफ आदिल शाह को हरा दिया और उसको हराकर उससे क्या जीत लिया? गोवा जीत लिया। और यह बात थी 1510 की। आप एक बार कल की क्लास याद करके देखो, जब मैंने आपको फैक्ट्रियां लिखवाई थी, अपने नोट्स में देखना गोवा में फैक्ट्री कब स्थापित की, की गई थी, 1510 में। और ये आपके डिफेंस में एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा चुका है, किसको हराकर पुर्तगालियों ने गोवा जीता था? क्वेश्चन है, किसको हराकर पुर्तगालियों ने गोवा जीता था? तो जवाब क्या होगा सर? अल्बुकर्क को हराकर, ओ सॉरी यूसुफ आदिल शाह को हराकर। ठीक है, तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं कि यूसुफ आदिल शाह कौन था भाई? ये था बीजापुर का सुल्तान, बीजापुर का सुल्तान। ठीक है, यूसुफ आदिल शाह को हराकर, को हराकर 1510 में इससे गोवा जीता। 1510 में इससे क्या किया? गोवा जीता। समझ में आ गया होगा बच्चों? ठीक है, तो अल्बुकर्क के बारे में सबसे पहला पॉइंट, ये पुर्तगालियों का वास्तविक संस्थापक था, he was the real founder of Portuguese. दूसरा, इसने भारतीय महिलाओं से कहा कि भैया शादी करो, सती प्रथा को खत्म किया और गो, गोवा जीता किससे? यूसुफ आदिल शाह को हराकर उनसे गोवा जीता। क्लियर है? अच्छा, एक और बात आपको बताऊं बच्चों, पांचवां पॉइंट इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है, इसने कहा कि भैया पुर्तगालियों की राजधानी होगी, और इसने जो है पुर्तगालियों की एक राजधानी बना दी, एक कैपिटल बना दी, और पुर्तगालियों की जो राजधानी बनाई गई वो बनाई गई बच्चों कोचिन। क्या बनाई गई भाई? पुर्तगालियों की राजधानी बनाई गई थी कोचिन। कौन सी बनाई गई भाई? तो कोचिन। गोवा मत कंफ्यूज करना, आप इसको ऐसे याद कर सकते हो, पुर्तगालियों ने अपनी पहली फैक्ट्री कहां लगाई थी? जी कोचिन में लगाई थी। पुर्तगालियों ने अपनी पहली फैक्ट्री कहां लगाई थी? कोचिन में लगाई थी। तो भैया पुर्तगालियों ने अपनी राजधानी भी कहां बनाई थी? पुर्तगालियों ने अपनी राजधानी भी कहां बनाई थी? तो कोचिन में बनाई थी। क्लियर है बच्चों? तो अल्मेडा समझ में आ गया हमें, अल्बुकर्क समझ में आ गया। अब तीसरा बंदा कौन सा लिखा था अगर याद हो तो? तीसरा बंदा हम लोगों ने लिखा था भाई नीनो डी कुन्हा। तीसरा बंदा हम लोगों ने लिखा था Nino de Cunha, Nino de Cunha, ये बंदा था भाई। और भाई नीनो डी कुन्हा का टाइम कितना था? 1529 से 38। फिर बता रहा हूं आपको ये टाइम याद नहीं करना, भाई इसके बारे में एक ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है? जब ये गद्दी पर आया, मतलब जब इसने थोड़ा संभाला पुर्तगालियों को, तो उस टाइम पर पुर्तगालियों की राजधानी क्या थी? पुर्तगालियों की राजधानी क्या थी? कोचिन थी। पुर्तगालियों की राजधानी कोचिन थी। लेकिन जब ये आया तो इसने क्या किया? पुर्तगालियों की राजधानी को कोचिन से गोवा स्थानांतरित कर दिया, कोचिन से गोवा ट्रांसफर कर दिया, राइट। तो इसने क्या किया भाई, लिख देता हूं यहां पर, इसने पुर्तगालियों की राजधानी, पुर्तगालियों की राजधानी कोचिन से गोवा, कोचिन से गोवा क्या की? स्थानांतरित की, यानी कि ट्रांसफर की। कोचिन से गोवा स्थानांतरित की। क्लियर है बच्चों इतनी बात? कोचिन से गोवा। अब यहां पर समझो जरा इस चीज को, ध्यान से समझना जरा भाई। यहां पर मैंने लिखा राजधानी क्या थी? कोचिन। तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए पुर्तगालियों की पहली राजधानी कौन सी थी, which was the first capital of Portuguese, तो आप जवाब क्या देंगे? सर कोचिन थी। और अगर पेपर में यह पूछ लिया जाए पुर्तगालियों की दूसरी राजधानी कौन सी थी, तो पुर्तगालियों की दूसरी राजधानी थी भाई गोवा। पुर्तगालियों की दूसरी राजधानी सेकंड कैपिटल कौन सी थी? सेकंड कैपिटल थी भाई गोवा। क्लियर है बच्चों, समझ में आ रही होगी सारी की सारी बात? I guess इसमें कोई डाउट नहीं रहना चाहिए। क्वेश्चन कई बार डायरेक्ट क्या देता है ना कि पुर्तगालियों की दूसरी राजधानी बताओ, तो बच्चों को लगता है कि यार हो सकता है कि पुर्तगालियों की दो राजधानियां रही हों। नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। पहले कोचिन थी, बाद में कहां कर दी? गोवा कर दी। क्लियर है बच्चों, समझ में आ रहा है ना सारा सारा, कोई डाउट नहीं रहना चाहिए। तो बच्चों हमें पुर्तगालियों के जो गवर्नर हैं उनके बारे में इतना ही पढ़ना है। अब हम ये पढ़ने वाले हैं कि भैया पुर्तगालियों ने, पुर्तगालियों ने भारत में क्या-क्या योगदान दिया है। Contribution by Portuguese in India. तो हम हेडिंग लिखेंगे। हेडिंग क्या है? पुर्तगालियों द्वारा भारत में योगदान, योगदान, right, contribution by Portuguese in India. भाई जब पुर्तगाली भारत में आए, जब पुर्तगाली भारत में आए तो उन्होंने ऐसा क्या-क्या किया? जब पुर्तगाली भारत में आए तो उन्होंने ऐसा क्या-क्या किया जिससे भारत को आज भी फायदा हो रहा है? तो भाई इन्होंने क्या-क्या किया मैं बता देता हूं आपको। सबसे पहला, सबसे पहला इन्होंने क्या किया भाई? तंबाकू, आलू, टमाटर और मक्का। साला सब्जी वाली फीलिंग आ रही है, जैसे सब्जी वाला हूं। तंबाकू, आलू, टमाटर और मक्का की खेती शुरू की, खेती शुरू की। ठीक, इंग्लिश में क्या बोलेंगे भाई? तंबाकू माने टोबैको, आलू माने पोटैटो, टमाटर माने टोमेटो, और मक्का, मक्का माने आई गेस कॉर्न होता है, ठीक है। तो तंबाकू, आलू, टमाटर और मक्का की खेती किसने शुरू की थी? पुर्तगालियों ने शुरू की थी। यानी कि हम ये कह सकते हैं कि भैया हरियाणा के अंदर हुक्का पुर्तगालियों के आने के बाद ही शुरू हुआ है, क्योंकि तंबाकू तो यही लेकर आए थे, ठीक है। तो ध्यान रखना, तंबाकू, आलू, टमाटर और मक्का की खेती किसने शुरू की थी भाई? पुर्तगालियों ने शुरू की थी। एक, एक तो आपको ये बात पता होनी चाहिए, ठीक है। दूसरी बात भाई, आप लोगों ने उसका नाम सुना होगा ना, जलयान निर्माण। जलयान, जलयान का नाम सुना है? जलयान निर्माण हिंदी में शायद आपको ना अंडरस्टैंडेबल हो, इंग्लिश में बोलते हैं भाई शिप, शिप मैन्युफैक्चरिंग। यानी कि ये जो पानी वाले जहाज होते हैं ना बच्चों, पानी वाले जहाज, उनको बनाना भी किसने शुरू किया था भारत के अंदर? उनको बनाना भी पुर्तगालियों ने ही शुरू किया था। तो जलयान निर्माण यानी कि शिप मैन्युफैक्चरिंग भी किसने शुरू की? पुर्तगालियों ने शुरू की थी, ठीक है। तीसरी बात भाई, तीसरी बात प्रिंटिंग प्रेस। तीसरी बात क्या थी? Printing press. Printing press तो आप समझते होंगे, जहां पर कागज वगैरह छपते हैं, किताबें वगैरह छपती हैं, तो प्रिंटिंग प्रेस। तो इसकी स्थापना भी भारत में किसने की थी? पुर्तगालियों ने ही की थी, ठीक है। हालांकि ये स्थापना की थी पंद्रह सौ छप्पन में गोवा में, 1556 गोवा में की थी, लेकिन ये फेल हो गई थी, कोई इशू नहीं है। लेकिन हाँ, स्थापना पहली बार किसने की थी प्रिंटिंग प्रेस की भारत में? तो जवाब क्या होगा सर? पुर्तगालियों ने की थी। क्लियर है बच्चों? समझ में आ रहा है कि पुर्तगाली जब भारत में आए तो उन्होंने क्या क्या किया? तो तंबाकू, आलू, टमाटर और मक्का की खेती शुरू की, प्रिंटिंग प्रेस की स्थापना की और जलयान निर्माण यानी कि शिप मैन्युफैक्चरिंग की थी। क्लियर है? चलिए अब एक इंपॉर्टेंट चीज समझो जरा। मैंने आपको बताया, मैंने आपको बताया कि भैया भारत के अंदर पांच कंपनी आई थी, पीडी बीडीएफ, मैंने आपको ट्रिक भी लिखवा दी। सबसे पहली कंपनी कौन सी आई थी सर? सबसे पहली कंपनी आई थी पुर्तगाली। सबसे लास्ट में कौन सी आई? सबसे लास्ट में आई फ्रेंच, ठीक है। कमाल की बात बच्चों ये है, सबसे पहले पुर्तगाली आए थे और सबसे लास्ट में भी पुर्तगाली ही गए हैं। कमाल की बात यह है, हमारा देश उन्नीस सौ सैंतालीस में आजाद हो गया था, लेकिन उन्नीस सौ सैंतालीस में भी पुर्तगाली हमारे देश में ही थे। पुर्तगाली भारत से गए हैं 1961 में। कहां से गए थे? गोवा से गए थे। अब ये शांति से नहीं गए कि भारत सरकार की बोले भाई साहब प्लीज विनती कर रहे हैं आप यहां से चला जाओ, ऐसा कुछ नहीं है। इनको भारत से खदेड़ने के लिए, भारत से इनको निकालने के लिए एक ऑपरेशन चलाया गया था। सवाल आता है उस ऑपरेशन का नाम बताइए, तो उस ऑपरेशन का नाम था ऑपरेशन विजय। क्या नाम था बच्चों? उसका नाम था ऑपरेशन विजय। या फिर यूं कह देगा पुर्तगाली भारत में कहां से गए थे? सर गोवा से गए थे। कब गए थे? जी 1961 में गए थे। और एक और कमाल की बात आपको बता दूं, जिस टाइम पर पुर्तगाली भारत से गए, गोवा से गए, तो उस टाइम पर गोवा को बनाया गया था केंद्र शासित प्रदेश यानी कि यूनियन टेरिटरी 1961 में। लेकिन आज के टाइम में तो गोवा राज्य है। तो सवाल यह बन जाएगा कि गोवा को राज्य का दर्जा कब मिला? When did Goa got the title of state? तो जवाब होगा उन्नीस सौ सतासी, 1987 उन्नीस सौ सतासी में गोवा को राज्य का दर्जा मिला था। क्लियर है बच्चों? तो क्या क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं भाई इसके बारे में, तो आप ऐसे लिख सकते हो, ऐसे कह सकते हो कि भैया उन्नीस सौ इकसठ में, उन्नीस सौ इकसठ में पुर्तगालियों को, पुर्तगालियों को भारत से निकालने के लिए, भारत से निकालने के लिए ऑपरेशन विजय चलाया गया था। ऑपरेशन विजय चलाया गया था जो कामयाब रहा, जो कामयाब रहा। यही बात होगी भाई, राइट। एक तो ये पॉइंट हो सकता है। दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट, पुर्तगालियों को उन्नीस सौ इकसठ में गोवा से निकाला गया। कहां से निकाला गया भाई? गोवा से निकाला गया था, ठीक है। अच्छा, और इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है? उन्नीस सौ इकसठ में गोवा को केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया था, केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया था, राइट। और एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है? उन्नीस सौ सतासी में गोवा को राज्य का दर्जा मिला। उन्नीस सौ सतासी में गोवा को राज्य का दर्जा मिला, ठीक है। तो जल्दी से ये सारे के सारे पॉइंट्स नोट कर लो। I hope सारी चीजें क्लियर हो गई होंगी। नोट नहीं कर पाओगे तो कोई इशू नहीं है भाई, ठीक है। इसको आप बाद में नोट कर लेना, आपको पीडीएफ तो प्रोवाइड करवा ही दी जाएगी, आपको तो पता ही है पीडीएफ आपको मिल जाएगी। कल की क्लास की भी आपको पीडीएफ मिली थी तो इसकी भी मिली जाएगी, ठीक है। तो आप ध्यान रखेंगे उन्नीस सौ इकसठ में पुर्तगालियों को गोवा से निकाला गया, ठीक है। निकालने के लिए ऑपरेशन विजय चलाया गया था जो कि कामयाब रहा। उन्नीस सौ इकसठ में, अ, जो है गोवा को क्या बना दिया गया? केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया था। और उन्नीस सौ सतासी में नाइनटीन एटी सेवन में गोवा को क्या मिला? गोवा को जो है राज्य का दर्जा मिला था। क्लियर है बच्चों? I hope ये सारी की सारी चीज क्लियर हो गई होगी, ठीक है। अभी हम क्या देखने वाले हैं, अभी हम आगे क्या पढ़ने वाले हैं। देखो बच्चों, यहां पर नाम आया है ऑपरेशन विजय। नाम क्या आया है? नाम आया है ऑपरेशन विजय। तो आपको बता दूं, ऑपरेशन जो विजय है ना, ऑपरेशन विजय, ऑपरेशन विजय नाम का एक और ऑपरेशन भी है। ऑपरेशन विजय नाम से एक और ऑपरेशन भी है, ये भी मैं यहां पे नोट करके लिख देता हूं। ऑपरेशन विजय जो है, ये ऑपरेशन चलाया गया था नाइनटीन नाइनटी नाइन में, ठीक है। और छब्बीस जुलाई सबको पता होगा, कैप्टन विक्रम बत्रा, कारगिल दिवस, कारगिल दिवस, कैप्टन विक्रम बत्रा कारगिल दिवस। अभी हाल ही में मूवी आई है ना एक, अभी हाल ही में, हाल ही में जो अभी एक मूवी आई है, मूवी का नाम क्या है? शेरशाह। मूवी का नाम क्या है? मूवी का नाम है शेरशाह, सबको पता होगा भाई। मूवी का नाम क्या है? शेरशाह नाम है, राइट। तो इस मूवी को देखना जरूर, आपको मोटिवेशन मिलेगा भाई। मूवी कौन सी आई है अभी? शेरशाह, अच्छी मूवी है, ठीक है, इस मूवी को देखना जरूर, बहुत अच्छी मूवी है। तो 1999 में 26 जुलाई को कार, कारगिल के ऊपर जो विजय प्राप्त की थी, ठीक है, उस दौरान भी जो ऑपरेशन चलाया गया उसका नाम क्या था? ऑपरेशन विजय। क्लियर है? तो ऑपरेशन विजय दो हैं, तो इसमें कंफ्यूज मत होना, ठीक है। अगर क्वेश्चन पूछा जाए ऑपरेशन विजय कब लॉन्च किया गया था, तो या तो ऑप्शन में 1999 मिलेगा या आपको मिलेगा 1961, ठीक है। चलिए, तो जब पुर्तगाली अब हमारे होते हैं खत्म, पुर्तगालियों के बारे में जो है इससे बाहर कोई क्वेश्चन आपको एग्जाम में नहीं मिलेगा, ट्रस्ट में। तो पुर्तगालियों के बारे में और तो कुछ पूछेगा नहीं। आगे बढ़ते हैं भाई, अगली कंपनी कौन सी आई थी? तो पीडीबीडीएफ, पी बढ़ लिया, राइट। ट्रिक क्या था भाई? ट्रिक अगर याद हो पीडीबीडीएफ, तो हम लोगों ने, हम लोगों ने पी पढ़ लिया, अब हम पढ़ने वाले हैं ये डी। इस डी का मतलब है भाई डच। क्या मतलब है? डच। भाई डच कंपनी 1598 में भारत में आई थी। कब आई थी? 1598 में भारत में आई थी। क्लियर है बच्चों, समझ में आ रहा है? अच्छा, पहला पुर्तगाली जो भारत में आया था वो कौन था? वास्को डी गामा, ठीक है। वास्को डी गामा कहां का था? पुर्तगाल का था। डच लोग कहां के थे? सर डच देश के थे। भाई डच नाम का कोई देश ही नहीं है, डच नाम का कोई देश नहीं है। तो क्वेश्चन बन गया, डच लोग किस देश के थे भाई? डच लोग किस देश के थे? देश का नाम बताइए। तो देश का नाम है बच्चों नीदरलैंड्स। क्या नाम है बच्चों? तो देश का नाम है बच्चों नीदरलैंड। एक तो आपको यह ध्यान रखना है भाई, नीदरलैंड देश के थे। अच्छा, क्वेश्चन आपसे पूछ लिया जाए, मास्टर जी नीदरलैंड की राजधानी बताना जरा। नीदरलैंड की राजधानी क्या है? नीदरलैंड की राजधानी यानी कि नीदरलैंड की कैपिटल क्या है? तो भाई इसकी राजधानी है एम्स्टर्डम। क्या है? एम्स्टर्डम। नीदरलैंड की राजधानी पूछेगा तो एम्स्टर्डम। क्लियर है इतनी बात, राइट? भाई डच लोग किस देश के थे? नीदरलैंड देश के थे, और नीदरलैंड की राजधानी क्या है बोले तो एम्स्टर्डम है, ठीक है। भाई नोट्स जो हैं इसके क्लास के बाद आपको पीडीएफ में मिल जाएंगे, कल की क्लास के भी आपको नोट्स मिले होंगे, वैसे इसके भी मिल जाएंगे भाई, ठीक है। तो नीदरलैंड की राजधानी एम्स्टर्डम। अच्छा एक और चीज भाई, पुर्तगालियों का उद्देश्य क्या था? पुर्तगालियों का उद्देश्य क्या था? पुर्तगाली करने आए थे मसालों का व्यापार। वैसे ही, वैसे ही अगर पूछा जाए कि डच लोग क्या करने आए थे, यानी कि डचों का उद्देश्य अगर पूछा जाए, ठीक है, डचों का अगर उद्देश्य पूछा जाए भाई डच क्या करने आए थे, तो डच करने आए थे बच्चों कपड़ों का व्यापार। क्या करने आए थे? ये करने आए थे बच्चों कपड़ों का व्यापार, यानी कि क्लोज ट्रेड।
ठीक है। अच्छा, पहला पुर्तगाली जो भारत में आया वो कौन था? पहला पुर्तगाली जो भारत में आया उसका नाम था वास्को डी गामा, पता है सबको। लेकिन क्वेश्चन पूछा जाए पहला डच यात्री जो भारत में आया उसका क्या नाम था? तो भैया पहला डच, पहला डच जो भारत में आया, जो भारत में आया कौन था भाई? तो बच्चों, बच्चों उसका नाम था कॉर्नेलिस डी हाउटमैन। भारी भारी नाम है ना, कोई दिक्कत नहीं, दो तीन बार पढ़ोगे हो जाएगा। क्या नाम था? Cornelis de Houtman. ये पहला <coughs> डच यात्री था, डच यात्री था जो क्या कर रहा था, जो क्या किया, जो भारत में आया था। ठीक है। अच्छा, एक और बात भाई, एक और बात आपको बता दूं, कॉर्नेलिस डी हाउटमैन हो गया। अब भाई वास्को डी गामा आया कहां पर था? वास्को डी गामा आया था कालीकट बंदरगाह पे, राइट। लेकिन क्वेश्चन पूछे कॉर्नेलिस डी हाउटमैन कहां पर आया था? तो कॉर्नेलिस डी हाउटमैन ये आया था भाई, ये कहां पर आया था? तो ये आया था सुमात्रा में। सुमात्रा, सुमात्रा आज के टाइम में तो पड़ता है भाई इंडोनेशिया में, आज के टाइम में पड़ता है इंडोनेशिया में, लेकिन उस टाइम पर यह भारत का ही अंग था। तो पहला डच जो भारत में आया वो कौन था? कॉर्नेलिस डी हाउटमैन, ठीक है। और कहां पर आया? तो सुमात्रा इंडोनेशिया में आया था, ठीक है। Don't worry भाई, इस क्लास के बाद डाल देंगे, ठीक है, चिंता मत करो। आप लोग नोट्स के पीछे पता नहीं क्यों भागते हो भाई। भाई सिंपल सा मुद्दा है, साथ साथ हाथ से भी लिखो, नोट्स तो प्रोवाइड करवाएंगे ही, उसमें क्या इशू है, पर हाथ से भी लिखो, ये आपको याद नहीं रहने वाला जब तक आप इसको अपने हाथों से लिखोगे नहीं। सो अपने हाथों से भी लिखो भाई, अपने नोट्स में अपने खुद बनाओ, हम तो प्रोवाइड करवाएंगे, उसमें कोई इशू नहीं है, ठीक है। तो जब तक आप अपने हाथों से लिखेंगे तो कोई फायदा नहीं रहेगा इतनी मेहनत करने का। चलिए, तो नीदरलैंड देश के थे, कपड़ा का व्यापार करने के लिए आए थे। डच, पहला डच जो भारत में आया कॉर्नेलिस डी हाउटमैन था। अच्छा भाई, पुर्तगालियों ने, पुर्तगालियों ने अपनी पहली फैक्ट्री कहां लगाई थी, याद है? पुर्तगालियों ने अपनी पहली फैक्ट्री लगाई थी कोचिन में, राइट। वैसे अगर पूछ लिया जाए कि भैया डचों ने, डचों ने अपनी पहली फैक्ट्री कहां लगाई थी, डचों ने अपनी पहली फैक्ट्री कहां लगाई थी? तो डचों ने अपनी पहली फैक्ट्री जो लगाई थी बच्चों, वो लगाई थी मसूलीपट्टनम में। कहां पर लगाई थी? मसूलीपट्टनम में लगाई थी, ठीक। मसूलीपट्टनम कहां पर पड़ता है भाई? ये पड़ता है आंध्र प्रदेश में, आंध्र प्रदेश में, ठीक है। मसूलीपट्टनम को आज के टाइम में बोलते हैं कृष्णा, कृष्णा जिला है आज के टाइम में। कब खोली थी भाई ये फैक्ट्री? ये खोली थी 1605 में, 1605 में। तो भाई ये तो थी पहली फैक्ट्री। क्वेश्चन पूछे पुर्तगालियों की दूसरी फैक्ट्री बताओ भाई, दूसरी फैक्ट्री उन्होंने कहां पर खोली? तो बच्चों उन्होंने दूसरी फैक्ट्री जो खोली थी वो खोली थी भाई पुलिकट में। कहां पर खोली थी? पुलिकट में, राइट। पुलिकट कहां पर पड़ता है भाई? पुलिकट पड़ता है बच्चों तमिलनाडु में। पुलिकट नाम से झील भी है, वो भी तमिलनाडु में ही है। और ये फैक्ट्री कब खोली? तो ये फैक्ट्री खोली 1608 में, ठीक है। तो आपको ये दो ही चीज याद रखनी है भाई, ये दो चीज आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है। पहली फैक्ट्री कहां पर? तो भैया वीडियो क्या नाम भाई, वीडियो क्वालिटी सही है, 480p पे देखो, ठीक है, 480 पिक्सल्स पे देखो, सही आएगी वीडियो क्वालिटी। चलो, तो पहली फैक्ट्री कहां लगाई? मसूलीपट्टनम, जो कि कृष्णा नाम है उसका, आंध्र प्रदेश में 1605 में लगाई। दूसरी फैक्ट्री पुलिकट तमिलनाडु में 1608 में। क्लियर है बच्चों? चलिए अब एक छोटी सी स्टोरी और समझो जरा, और समझो। मैंने आपको बताया क्या था, छोटी सी कहानी समझ लो, लिखना कुछ नहीं है ये। P D B D F 1498 याद होगा, 1598, 1600, 1616 और 1664 बताया था मैंने ये आपको सारी बात कल की क्लास में। भाई मैं ये कह सकता हूं कि भैया 1664 तक सारी कंपनियां भारत में आ गई थी, 1664 तक सारी की सारी कंपनियां भारत में थी, इसमें कोई शक नहीं है। हुआ क्या भाई, बात थी 1757 की। बात कब की थी? 1757 की बात थी। 1757 में एक युद्ध हुआ था, युद्ध का नाम था भाई प्लासी का युद्ध। 1757 में एक युद्ध हुआ, युद्ध का नाम था प्लासी का युद्ध, ठीक है। प्लासी के युद्ध में एक तरफ तो थे ब्रिटिशर्स, एक तरफ कौन थे? ब्रिटिशर्स, और दूसरी तरफ कौन था? और दूसरी तरफ था लोकल राजा। कौन था ये राजा, क्या नाम था, ये आने वाले लेक्चर्स में हम फिर से पढ़ेंगे। प्लासी का जो युद्ध है वो आने वाले दिनों में हम फिर से पढ़ेंगे। अभी आप इतना ध्यान रखिए कि 1757 में प्लासी का युद्ध हुआ था। एक तरफ तो ब्रिटिशर्स थे, एक तरफ लोकल राजा था। और कमाल, ये वाले ब्रिटिशर्स की बात कर रहा हूं मैं, ये वाले पढ़ तो हम डच रहे हैं, अभी मैं इसके ऊपर आऊंगा, पर मैं इनकी बात कर रहा हूं। इन ब्रिटिशर्स ने क्या किया, इस लोकल राजा को उसको उसी की धरती पे हरा दिया, उसको मार दिया, उसको मार दिया। समझो जरा, मैं 1664 के बाद की बात कर रहा हूं, 1757 में, तो उस टाइम पर तो सारी कंपनियां भारत में थी। तो ब्रिटिशर्स ने क्या किया, लोकल राजा को उसको उसी की धरती पे हरा दिया। जब हरा दिया तो अंग्रेजों के अंदर एक घमंड आया, एक एटीट्यूड आया। वो घमंड इस बात का, वो एटीट्यूड इस बात का था, अंग्रेज कहते, ये ब्रिटिशर्स कहते कि भाई यदि हम, यदि हम यहां के लोकल राजा को, यहां के लोकल राजा को उसको उसी की धरती पे हरा सकते हैं, अंग्रेज कहते यदि हम यहां के लोकल राजा को उसको उसी की धरती पे हरा सकते हैं, तो भाई ये जो बाकी की चार कंपनियां हैं, पुर्तगाली, डच, डेनिश और ये फ्रेंच, बोले ये भी तो हमारी तरह बाहर से आए हैं। तो बोले जब ये हम, जब हम यहाँ के लोकल राजा को उसको उसी की धरती पे हरा सकते हैं, तो ये जो हमारी तरह बाहर से आए हैं, तो क्यों ना हम इन चारों के साथ भी युद्ध करें, इन चारों को हराएं और इन चारों को क्या करेंगे, देश से बाहर निकाल देंगे, भारत से, और फिर पूरे भारत देश के अंदर सिर्फ एक ही कंपनी, एक ही कंपनी व्यापार करेगी, जिसका नाम होगा British East India Company, right. यानी कि पूरे देश पर, पूरे देश पर राज करने की सोच या व्यापार करने की सोच किस युद्ध के बाद आई थी अंग्रेजों के दिमाग में? तो प्लासी के युद्ध में आई थी। प्लासी के युद्ध में लोकल राजा कौन था, क्या कुछ हुआ था, वो हम पढ़ेंगे आने वाले लेक्चर में, उसकी चिंता मत करो, अभी आप बस इतना ध्यान रखो, ठीक है। तो मैं ये कह सकता हूं कि जब ये सारी कहानी हुई, प्लासी के युद्ध वाली सारी कहानी हुई सत्रह सौ सत्तावन में, उसी के बाद बच्चों, उसी के बाद एक युद्ध हुआ था सत-, सत्रह सौ उनसठ में। सत्तावन में तो प्लासी हुआ, सत्रह सौ उनसठ में एक युद्ध हुआ बच्चों, युद्ध का नाम था बेदरा का युद्ध। क्या नाम था भाई? बेदरा का युद्ध, यानी कि बैटल ऑफ बेदरा। बेदरा का युद्ध यानी कि बैटल ऑफ बेदरा। बच्चों बेदरा के युद्ध में क्या फंडा था? बेदरा के युद्ध में बच्चों एक तरफ तो थे, अ, ब्रिटिशर्स, ब्रिटिशर्स, और दूसरी तरफ कौन थे? दूसरी तरफ थे डच। और ऑब्वियस सी बात, इस युद्ध को कौन जीत गया भाई? इस युद्ध को जीत गए ब्रिटिशर्स। कौन जीत गए? ब्रिटिशर्स। प्लस था सत्तावन में प्लासी भी जीत गए और उनसठ में बेदरा भी जीत गए, ठीक है। अच्छा बेदरा के बारे में बता दूं बच्चों आपको, बेदरा, बेदरा कहां पर पड़ता है? बेदरा पड़ता है भाई पश्चिम बंगाल में। बेदरा कहां पर पड़ता है? बेदरा पड़ता है भाई पश्चिम बंगाल में, ठीक है। और भाई एक और बात, इंपॉर्टेंट बात यहां पर, जब इस युद्ध को जीत लिया अंग्रेजों ने, तो अंग्रेजों ने क्या कहा, क्या कहा अंग्रेजों ने इनको, डचों को? बोले बेटा अब डच जो हैं पैरों में गिर के माफी मांग रहे हैं। बोले बाबूजी गलती, कि गलती हो गई, ऐसे कैसे गलती होगी भाई? बोले कुछ नहीं, अपना बोरिया बिस्तर समेटो और यहां से निकलो, चलो। बोले अब से तुम्हारी जितनी फैक्ट्रियां सारी की सारी किसकी हो चुकी हैं? ब्रिटिशर्स की हो चुकी हैं। यानी कि इस युद्ध को हारने के बाद डच वापस यूरोप लौट गए थे। सवाल आता है किस युद्ध को हारने के बाद डच वापस यूरोप लौटे, तो जवाब क्या होगा? बेदरा का युद्ध, यानी कि बैटल ऑफ बेदरा। तो हम लिख सकते हैं यहां पर, इस युद्ध को हारने के बाद, हारने के बाद डच वापस यूरोप लौट गए। After getting defeating in this war, Dutch went back to Europe. Clear है बच्चों, समझ में आ रही इतनी सारी बात? बड़ा ही सिंपल है कंसेप्ट, कोई मुश्किल नहीं है, आराम से पढ़ो, सब क्लियर हो जाएगा। तो बच्चों यहां पर आकर हमारे डच भी क्लियर होते हैं। क्लियर है बच्चों, समझ में आ गई इतनी सी बात? ठीक है, तो अभी हम जल्दी से एक बार रिवाइज कर लेते हैं, हमने पूरी क्लास में पढ़ा क्या क्या है, जल्दी से रिवाइज करते हैं भाई। चलो ओके, <clears throat> यहां से हमने शुरू किया भाई। तो मैंने आपको कल की क्लास में बताए थे गवर्नर्स के बारे में, राइट। तो मैंने तीन गवर्नर्स का नाम लिखा था। सबसे पहला गवर्नर कौन था भाई? सबसे पहला गवर्नर था अल्मेडा, अल्मेडा का टाइम था 1505 से 1509। ये पुर्तगालियों का पहला गवर्नर था और इसने क्या शुरू किया था? इसने शुरू किया था ब्लू वाटर पॉलिसी, ठीक। दूसरा कौन सा था भाई? दूसरा था अल्बुकर्क, 1509 से 15। इसे जो है पुर्तगालियों का वास्तविक संस्थापक कहते हैं, रियल फाउंडर कहते हैं। और ये इसने क्या कहा कि भैया भारतीय महिलाओं से शादी करो। क्यों शादी करो? क्योंकि भैया यहाँ पर सबसे ज्यादा कदर भारत में जीजों की है, तो हम जो है भारतीय क्या बनेंगे? जीजा बनेंगे, ठीक है। सती प्रथा को खत्म कर दिया था इसने, जहां जहां पर ये राज कर रहे थे। गोवा 1510 में इसने क्या किया? बीजापुर का जो सुल्तान था यूसुफ आदिल शाह, बीजापुर का सुल्तान यूसुफ आदिल शाह, इसको हराया और इसको हराकर उससे क्या जीत लिया? गोवा जीत लिया। अच्छा, राजधानी कौन सी बनाई इसने? कोचिन, जो कि पुर्तगालियों की पहली राजधानी थी, ठीक। उसके बाद नीनो डी कुन्हा आया, इसने क्या किया? पुर्तगाली की राजधानी कोचिन से गोवा स्थानांतरित कर दी। तो कोचिन पुर्तगालियों की पहली राजधानी थी और गोवा पुर्तगालियों की दूसरी राजधानी थी बच्चों, ठीक है। अच्छा, उसके बाद पुर्तगाली द्वारा भारत में योगदान, पुर्तगालियों ने ऐसा क्या क्या किया जिससे भारत को आज भी फायदा हो रहा है? तो भैया तंबाकू, आलू, टमाटर और मक्का की खेती शुरू की, जलयान निर्माण किया और प्रिंटिंग प्रेस की स्थापना की थी, ठीक है। अच्छा, उन्नीस सौ इकसठ में पुर्तगालियों को गोवा से निकाला गया, ठीक है। उन्नीस सौ इकसठ में गोवा जो है भारत का अंग बना, ऑपरेशन विजय चलाया गया था। और उन्नीस सौ इकसठ में गोवा को बनाया गया था केंद्र शासित प्रदेश, लेकिन गोवा को राज्य का दर्जा कम मिला, तो गोवा को राज्य का दर्जा मिला था उन्नीस सौ सतासी में। उन्नीस सौ निन्यानवे में भी छब्बीस जुलाई को भी एक जो है कारगिल दिवस मनाया जाता है, क्योंकि उस टाइम पर भी ऑपरेशन विजय चलाया गया था। और मूवी आप जरूर देखिएगा, शेरशाह बहुत अच्छी मूवी है। आगे बढ़ते हैं भाई। फिर मैंने आपको बताया P D B D F P हो चुका है, डी हमने पढ़ा डच कब आए थे? पंद्रह सौ अठानवे में। किस देश के थे? नीदरलैंड देश के थे। नीदरलैंड, नीदरलैंड की राजधानी क्या थी? एम्स्टर्डम है भाई, ठीक है, ठीक है, अभी भी है। अच्छा, उद्देश्य क्या था? उद्देश्य था कपड़ों का व्यापार, ठीक है। पहला डच जो भारत में आया वो कौन था? Cornelis de Houtman. अच्छा, कहां पर आया था भाई? सुमात्रा, इंडोनेशिया में आया था। इंडोनेशिया की राजधानी क्या है? इंडोनेशिया की राजधानी है जकार्ता, ये भी ध्यान में रखना, ठीक है। चलिए, अच्छा, पहली फैक्ट्री कहां पर लगाई? मछलीपट्टनम में लगाई। मछलीपट्टनम का दूसरा नाम क्या है भाई? कृष्णा है। कहां पर पड़ता है? आंध्र प्रदेश में। और पहली फैक्ट्री लगाई कब थी? सोलह सौ पांच में। अच्छा, दूसरी फैक्ट्री लगाई पुलिकट में, जो कि तमिलनाडु में है, कब लगाई? तो सोलह सौ आठ में लगाई गई थी, ठीक है। अच्छा, उसके बाद नेक्स्ट इंपॉर्टेंट बात भाई, सत्रह सौ सत्तावन में प्लासी का युद्ध हुआ, और जब प्लासी का युद्ध अंग्रेजों ने जीत लिया तो उनके दिमाग में आया कि क्यों ना बाकी कंपनियों के साथ हम लड़ाई करें और सबको क्या करें, भारत देश से बाहर निकाल दें। और इसीलिए सत्रह सौ उनसठ में हुआ था बेदरा का युद्ध, राइट। और बेदरा कहां पर पड़ता है? पश्चिम बंगाल में पड़ता है। ब्रिटिशर्स और डचों के बीच में युद्ध हुआ था, जीता कौन था? ब्रिटिशर्स थे। और इस युद्ध को हारने के बाद डच जो है वो कहाँ लौट गए? वापिस यूरोप लौट गए। क्लियर है बच्चों? तो समझ में आई इतनी बात? तो हम लोगों ने डच पढ़ लिए, डच पढ़ लिए भाई, ठीक है। ये बार बार आ ही रहा है, इसको डिलीट कर देते हैं पहले, वरना ये आपकी पीडीएफ में आ जाएगा, ठीक है। चलो ये भी क्लियर हो गया। तो देखो बच्चों, अभी तक हमने पुर्तगाली पढ़ लिए, डच पढ़ लिए, और आई होप इसके अंदर कोई आपको डाउट रहना नहीं चाहिए, कोई डाउट नहीं रहना चाहिए। बड़ा सिंपल सा कंसेप्ट था, बड़ा सिंपल तरीके से हमने पढ़ने की कोशिश की है, ठीक है। तो मैं आपको बता रहा हूँ कि हम इस तरह से पढ़ने वाले हैं कि भैया आपका जो है, मैंने कहा डिफेंस का आप कोई भी एग्जाम दो, डिफेंस का आप कोई भी एग्जाम दो, इससे बाहर आपका क्वेश्चन नहीं जाने वाला है। और आई गेस आपको कंटेंट देख के पता भी चल गया होगा, ठीक है, कंटेंट देख के आपको पता भी चल गया होगा कि हाँ भाई ज़बरदस्त पढ़ा रहे हैं, ठीक है। तो जितना हो सके वीडियोस को जो है अपने दोस्तों से शेयर कीजिए, उन्हें दिखाइए कि हाँ भाई, उन्हें मोटिवेट कीजिए वो जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है। और अच्छे से पढ़ें, सीधी सी बात है भाई, अपने को सिलेक्शन माँगता है, अपने को सिलेक्शन माँगता है, ठीक है। पीडीएफ पीडीएफ मत किया करो भाई, पीडीएफ आएगी क्लास के बाद आ जाएगी। कई बार क्या होता है क्लासेस का शेड्यूल इतना हेक्टिक होता है कि कई बार पीडीएफ डालना भूल जाते हैं, जो भी है आज मैं इसकी पीडीएफ डलवा दूँगा, पिछले लेक्चर की अगर नहीं डली है तो वो भी डलवा देंगे, ठीक है। सो डोंट वरी और अच्छे से तैयारी करते रहिए। फिर भी कोई भी डाउट हो, कब कभी भी आप वीडियो लेक्चर देख रहे हैं, कोई भी डाउट हो तो आप जो है डाउट सेशन में जाकर वहां पर कमेंट करके पूछ सकते हैं, वो डायरेक्ट मेरे पास आएगा, ठीक है। डाउट सेशन के अंदर अलग सेक्शन बने हुए हैं, जिस भी सब्जेक्ट में डाउट हो उसमें कमेंट कीजिए और डायरेक्ट मेरे पास आएगा, मैं उसका जवाब आपको दूंगा, ठीक है। हाँ, जब भी आप वीडियो लेक्चर देखते हैं तो पहले तो एक बार कहानी को सुन लो पूरा चाहे, ठीक है, पहले वीडियो लेक्चर देख लो और जब भी टाइम मिले तो उसको जो है अपने हाथों से एक बार लिखो ज़रूर, क्योंकि बच्चों जब तक आप अपने हाथों से नहीं लिखोगे ना किसी भी चीज़ को, आपके लिए याद करना बड़ा मुश्किल हो जाएगा। और जब भी आप हिस्ट्री पढ़ते हैं, जब भी हिस्ट्री पढ़ते हैं तो भैया ऐसे पढ़ो जैसे मूवी देख रहे हो। पॉसिबल हो तो तीन चार दोस्त लोग बैठे हो, सबने कोर्स ले रखा है जैसा भी है, या घर पे बैठे हो, लाइट बंद की भैया मोबाइल लगाया या फिर एंड्रॉयड टीवी है उसमें लगाया और यूं लाइटें बंद करके आराम से सुनो, ऐसे सुनो कि भैया कहानी चल रही है। अगर आप ऐसे पढ़ोगे, ऐसे सुनोगे तो भैया रियलिटी में बता रहा हूँ, आप हिस्ट्री या क्वेश्चन कभी गलत नहीं करोगे अगर आप कहानी के पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ोगे। अगर आप यूं सोच रहे हो ठीक है यार अच्छा मैं फटाफट लिखता रहूँ लिखता रहूँ, हाँ ये ऐसा हो गया ऐसा हो गया, तो आप चीज़ों को रट रहे हो, आप रट नहीं सकते भाई हिस्ट्री को। अभी तो मैंने शुरू किया, तो दो ही लेक्चर हुए हैं, अभी तो बहुत आएगी हिस्ट्री आगे चलकर, ठीक है बच्चों। तो आज की क्लास में हम इतना ही पढ़ेंगे भाई, तो मिलते हैं कल शाम को। थैंक यू सो मच, जय हिंद, जय भारत।